हिमाचल परदेश ओद्योगिक विकास निगम के उपादेख्ष प्रोफेसर रामकुमार ने हरोली विदान सबक्षितर के खट में 580 परिवारों को ग्रिनी सुविदा योजना के अंतरगरत निशुर कैस कोनेक्शन परदान के इस अपसरपर प्रोफेसर रामकुमार ने कहा क हिमाचल परदेश की ग्रिनी योजना का उदेश्य महिला शुशक्ति करण के साथ-साथ परिवन शरक्षन है जनता के करियान के लिए अनेकों योजनाय चला रही है गरीबी रेखा के निचे रहने वाले परिवारों का जीवन स्तर सुधारने के लिए हर संबब मदद दी जा रही है परदेश सरकार एक लाग से अधिक परिवारों को किसी न किसी योजना से जोने का प्रयास कर रही है कि खाना पकाने के लिए बश्चों से लकडियों का इस्तिमाल करने वाले परिवारों के लिए परदेश सरकार की गिढ़ी सुब्दा योजना बरदान साबित हुई है योजना के तहट पातर परिवार जहां निशुल्क गेस कनेक्शन मिलने से लावनित हो रहे हैं बहीं गिलनेों को रिसोई के दूएं से भी निजात मिली है हरोली विधानसवा के शेतर में सभी परिवारों को जो ये स्लंडर है वो बाढ़ दिये गे तो आगे की रन नीती कह रहे हैं लिए और कितने परिवारों को अभी तक ये सोगात जो है वो मिल पाई सबसे पहले के अंदर समकार ने मौदी जी के नेत्वितों में उज्जवला योजना देश पर में शुरू की थी जिसका लाव हरोली की जनता को मिला और डेट से दो यहार परिवारों चFr circus का उप हमें जब से यह गिर्णी सुवदा योजना शुरू हुई है तो गिर्णी सुवदा योजना के तहित साडे पांच जार परिवारों को योजना के तहित फ्री में प्रदेश सरकार का जो लक्ष्य था कि दो साल के अंदर प्रदेश के हर परिवार तक परिवारों ने ये गैस क्रेक्ष्य पहुंचा दिया है लेकिन जितनी बड़ी संख्या में अभी तक ये गैस क्रेक्ष्य दिये गये हैं अगर ग्रिणी सुविदा योजना और उज्वला को मिला देगे तो लगबग साथ हजार परिवारों को फुट गैस किनेक्ष्य परोली जिदार सुवार के दिये गये हैं इसके लिए एक तरफ केंदर के लिए तो केंदर ने ये सुविदा दिये है उसके देश के इशस्ती पुदार मंत्री शरी नेंदर मोदी का हम धन्यवाद करते हैं लिकिन साथ में पधेश के मुख्य मंत्री जिने और आगे बढ़ते हुए बड़ी संक्या में लोगों को ये रहत पहुंचाई है कालगर में बक्त चले शुर्च प्रिक काईवलते हैं प्रेक के बाद